कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, ईवीएस की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि पढ़ाई के साथ उसका रिवीजन भी बहुत ज़रूरी है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज हम 25 क्वेश्चन कवर करेंगे और ये 25 जो क्वेश्चन होंगे वो पिछली कक्षाओं में हमने जो भी टॉपिक्स कवर किए हैं उससे ही रिलेटेड होंगे। तो आज ये हमारा पहला कक्षा होगा क्वेश्चन सीरीज का। उसके बाद हम लोग दूसरा सेट भी देख लेंगे कल, ताकि ऑल ओवर आप लोगों ने जो भी टॉपिक पढ़ा है, आप लोगों ने जो भी टॉपिक पढ़ा है वो सभी क्वेश्चन के माध्यम से क्या हो जाए, कवर हो जाए और आप लोगों का ज्यादा से ज्यादा रिवीजन हो जाए। चलिए स्टार्ट करेंगे हम लोग पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है आपको, सजीवों को पांच जगतों में किसने विभाजित किया? तो आप सभी को पता है, हम लोगों ने देखा था पिछली ही कक्षा में कि पांच जगत के वर्गीकरण की हम बात करें तो वहां पर किसका नाम आता है, तो आर एच व्हिटकर का नाम आता है। इन्होंने जगत को क्या किया था, पांच जगत में बांटा था। मतलब सजीवों को किसमें बांटा था इन्होंने, पांच जगतों में बांटा था। इस चीज को ध्यान रखेंगे। कौन कौन थे वो पांच जगत, या कह सकते हैं हम किंगडम, कौन कौन से थे? तो आप लोगों ने देखा था, पहला था मोनेरा, दूसरा प्रोटिस्टा, तीसरा कवक, चौथा आपका प्लांट्स पौधे और पांचवा आपका एनिमल था। तो जो आर एच व्हिटकर थे उन्होंने सजीवों को पांच जगत वर्गीकरण में बांटा और ये बहुत ही प्रसिद्ध सिद्धांत है, एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है, तो इस चीज को हमें ध्यान रखना है। यहाँ पर एक वैज्ञानिक का नाम आता है रॉबर्ट हुक। आप सभी को पता होगा कि रॉबर्ट हुक किस नाम से फेमस है, तो ये वे वैज्ञानिक थे जिन्होंने सर्वप्रथम क्या किया था, कोशिका की खोज की थी। किसकी खोज, खोज की थी? तो कोशिका की खोज की थी कब? तो सोलह में इन्होंने कोशिका की खोज की थी, इसलिए इनका नाम प्रसिद्ध है। कैरोलस लीनियस जो है वो किसके लिए जाने जाते हैं? तो ये नामकरण के लिए प्रसिद्ध है। साथ ही आपके जो चार्ल्स डार्विन है वो विकासवाद के सिद्धांत के लिए प्रसिद्ध है। तो ओवरऑल हमें क्या करना है, एक क्वेश्चन के माध्यम से और भी जो टॉपिक होंगे उन्हें भी हम समझते चलेंगे। चलिए दूसरा सवाल देखेंगे हम। अच्छा, इसका जो आपका लिखा हुआ है सिद्धांत एक्सप्लेन की किया हुआ है कि 1969 में कब, आपको ये पता है किसने किया, आर एच व्हिटकर ने किया। क्या किया? तो इन्होंने सजीवों को पांच जगत वर्गीकरण में बांटा। लेकिन कब किया तो ये ध्यान रखिएगा कि 1969 में आर एच व्हिटकर द्वारा पांच जगत वर्गीकरण प्रस्तावित किया गया था। ये कौन है आपकी? ये वही साइंटिस्ट है जिन्होंने सजीवों को पांच जगत में क्या किया है, बांटा है। कौन कौन से है वो पांच जगत? तो पहला है आपका मोनेरा, दूसरा आपका प्रोटिस्टा, तीसरा कवक, चौथा पादप और पांचवा आपका है जंतु। तो इसको ध्यान रखिएगा, कभी-कभी आपसे बेसिक एकदम क्वेश्चन कर देता है, जमाने के लिए भी दे देता है, तो इनका क्रम भी आप लोगों को ध्यान रखना है। कब किया गया? तो 1969 में किसके द्वारा? आर एच व्हिटकर के द्वारा। क्या किया गया? तो सजीवों को पांच जगतों में बांटा गया। इधर भी पढ़ लेंगे आप लोग, ये भी जरूरी है, इंग्लिश वाले भी देख सकते हैं। Five kingdom classifications were proposed by Whittaker in 1969. They are Monera, Protista, Fungi, plants and animals. तो ये भी चलेंगे देखते हैं कौन कौन से इमेज के थ्रू समझ सकते हैं। ये क्या है आपका मोनेरा जगत है, इसमें हम क्या करते हैं, आपके जितने भी जीवाणु होते हैं उनका हम स्टडी करते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया वगैरह का। प्रोटिस्टा में आप पैरामीशियम वगैरह का अध्ययन करते हैं, अमीबा का अध्ययन करते हैं। कवक में आप लोग कवकों का अध्ययन करते हैं, कवक जगत जो होता है नाम से स्पष्ट हो रहा है। प्लांट किंगडम में आप जितने भी प्लांट्स होंगे उनका स्टडी करेंगे, एनिमल किंगडम में जितने भी आपके एनिमल्स होंगे आप उनका स्टडी करेंगे। अगर अभी भी ऐसा कंफ्यूजन हो रहा है तो आप लोग पहले जो टॉपिक का सीरीज है वो देख लें, तभी आप लोगों को ये सब कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, तभी आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आएगा। अगला क्वेश्चन है, ईवीएस पाठ्यचर्या में परिवार एवं मित्र क्या है? जिसमें पहला थीम क्या है आपका? पहला थीम है आपका परिवार एवं मित्र। ये हम लोग कक्षा एक में ही देख चुके हैं कि थीम क्या होता है, थीम से कौन-कौन से सवाल बनते हैं, ये सभी हम देखे थे। तो परिवार और मित्र क्या है आपका? पर्यावरण का एक थीम है। तो यहाँ पर पूछे कि परिवार एवं मित्र क्या है, तो आपको पता होना चाहिए परिवार एवं मित्र क्या है, आपका एक थीम है। ये देखिए, ये इमेज है परिवार और मित्र का। तो ये क्या है, हमारी फैमिली है, फैमिली में हमारे फ्रेंड्स होते हैं, हमारी मम्मी हमारी पहली मित्र होती है। तो ये परिवार एवं मित्र क्या है, हमारा पहला थीम है। साथ ही किसी भी बच्चे का जो डेवलपमेंट होता है उसकी सबसे प्राथमिक पाठशाला जो होती है वो उसका परिवार ही होता है। बच्चा परिवार के माध्यम से बहुत सारी चीजों को सीखता जाता है और लाइफ में आगे बढ़ता जाता है। इवन जब वो किसी विद्यालय में प्रवेश करता है तो अपने एक अनुभव के साथ प्रवेश करता है और वो अनुभव उसे कहाँ से मिलता है, अपने परिवार से ही मिलता है। तो परिवार जो है वो किसकी इकाई है, तो ये किसी बालक की प्राथमिक इकाई है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? आप लोगों को कमेंट बॉक्स में भी बताना है, क्योंकि ये आप लोगों का एक प्रकार का कह सकते हैं होमवर्क है, या कह सकते हैं हम नहीं, होमवर्क तो नहीं कहेंगे, होमवर्क आप करके लाएंगे तो होमवर्क होगा आपका, ये एक छोटा सा टेस्ट चल रहा है, तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भी बताना है, ये आप लोगों का क्या चल रहा है, टेस्ट चल रहा है। तो बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? जड़ द्वारा जल का अवशोषण किया जाता है, ये भी हम पढ़ चुके थे। मैंने आप लोगों को पार्ट्स ऑफ प्लांट में रूट्स के बारे में पढ़ाया है, जड़ के बारे में पढ़ाया है। तो बताइए क्या ये सही है, जड़ द्वारा जल का अवशोषण किया जा सकता है? ये आपको कमेंट बॉक्स में करना है। पौधे द्वारा वाष्पोत्सर्जन में जल वाष्प पत्तियों द्वारा होती है। जी हाँ साथियों, जो वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है वो किसके द्वारा संपन्न होती है? तो पत्तियों के द्वारा संपन्न होती है, इसका आपको ध्यान रखना है। आंसर आप स्वयं लगाएंगे, केवल बी होगा कि के, आपका सेकंड होगा, थर्ड होगा और फोर्थ होगा। ये इमेज है आपका, ये किसका इमेज है? आपके जड़ का इमेज है। ये क्या है? आपका मूल जड़ है। मूल जड़ क्या करता है? ये जमीन को गहरा बनाता है। आप जितना भी देखते हैं ना जमीन में कोई जो जड़ जितना ज्यादा गहरा होता है, मतलब वो जमीन में गहराई को अधिक बना रहा है। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी जड़ें कम होती है, कम विकसित होती हैं, तो वो जमीन में कम अंदर ही जाती है। लेकिन क्या होता है, जो जड़ें ज्यादा अधिक होती हैं वो जमीन को गहरा बनाती है, जमीन को खोदने का काम करती हैं। तो ये मूल जो जड़ होते हैं उसका काम होता है। ये हमने ये भी देखा था कि जड़ों के कौन-कौन से भाग हैं, कितने भागों में इसे बांटा गया है, जड़ के जो अन्य काम है वो किनके किनके द्वारा संपन्न होता है, ये सभी हम देख चुके थे। एक और इमेज है, आप देख सकते हैं वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया। एक पत्ती को क्या किया गया है, यहाँ से क्रॉप किया गया है। आपको बताया जा रहा है कि एक छोटा सा पत्ती है और बताया जा रहा है कि यहाँ पर क्या हो रही है, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया हो रही है। वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया क्या होती है, जो पौधे होते हैं उन्हें जितने जल की आवश्यकता होती है उसका उपयोग करते हैं और जो अनावश्यक जल होता है उसे वाष्प के रूप में क्या करते हैं, बाहर कर देते हैं। और ये काम कौन करता है, तो ये काम पत्तियां करती हैं। यहाँ जड़ पर ध्यान देखेंगे आप, यहाँ पर बुलबुला टाइप से देख रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है, पानी का अवशोषण हो रहा है। कौन कर रहा है पानी का अवशोषण, तो जड़ कर रहा है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, वाष्पोत्सर्जन क्या होता है? तो अभी हमने देखा कि जो वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है वो पत्तियों के द्वारा होती है। पत्ती क्या करती है, जितने जल की आवश्यकता होती है उसको रखती है, ऐसे ही समझ सकते हैं हम सामान्य भाषा में, और जिसका उपयोग नहीं होता है उसे वो बाहर कर देती है। होता है ना कि हम घर में भी वही करते हैं कि जो चीजों की हमें आवश्यकता होती है उसे अपने पास रखते हैं और जिन चीजों की हमें आवश्यकता नहीं होती है उसे हम घर से बाहर कर देते हैं या आ, किसी कह सकते हैं कबाड़ खाने में रख देते हैं, मतलब वो यूजलेस चीजें होती हैं।
तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया क्या होती है ये भी आप लोगों को कमेंट में बताना है, इसमें से कौन सा आंसर होगा, इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया होगा, देख लेते हैं। पौधों द्वारा अनावश्यक, ध्यान दीजिएगा यहीं पर आपका फैक्ट है, यहीं पर वाष्पोत्सर्जन की परिभाषा दी हुई है कि पौधों द्वारा अनावश्यक जल को वाष्प के रूप में शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को क्या कहा जाता है, वाष्पोत्सर्जन कहा जाता है। ये तो फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट क्या है कि पेड़ पौधे मिट्टी से जिस जल का अवशोषण करते हैं उसके केवल थोड़े से ही अंश का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं, और बाकी क्या होता है उसे शरीर से बाहर निकाल देते हैं। शेष अधिकांश जल पौधे द्वारा वाष्प के रूप में शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। यही क्या है आपका वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया। तो क्लियर हुआ वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया किसके द्वारा होती है, पत्तियों के द्वारा होती है। वाष्पोत्सर्जन क्या होता है, तो पौधों को जितने जल की आवश्यकता होती है उसे वो रखते हैं और जिसका उपयोग नहीं होता उसे वो बाहर कर देते हैं। किसके द्वारा, वाष्पोत्सर्जन के द्वारा। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे। रेगिस्तानी ओक के विषय में कौन से कथन सत्य नहीं है? हमें क्या बताना है, असत्य कथन बताना है, असत्य कथन बताना है। यह ऑस्ट्रेलिया में पाया जाना वृक्ष है, क्या ये सही है क्या? रेगिस्तानी ओक के बारे में भी मैंने बहुत डिटेल में आप लोगों को बताया था। एक क्लास है important trees of, important trees for CTET examination, तो आपके ctet एग्जामिनेशन में से ना पर्टिकुलर एक ट्रीज आते हैं जिसमें से रेगिस्तानी ओक है, आपका कोटोन पौधा है और खिजड़ी वृक्ष है, बरगद है, तो यहाँ से आपके सवाल बनते हैं, तो इन्हें भी ध्यान दीजिएगा। रेगिस्तानी ओक से जाने कितने बार आपके प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है, प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है, तो इस चीज को ध्यान रखेंगे आप लोग। और ये जब जो क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है। चलिए आंसर आप लोगों को बताना है, तो क्या ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला पौधा है? रेगिस्तानी ओक के नाम पर मत जाइएगा, भले इसका नाम रेगिस्तानी ओक है, पर ध्यान दीजिएगा रेगिस्तानी ओक रेगिस्तान में नहीं बल्कि ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो चलिए मैंने इसका आंसर तो बता दिया आपको कि ये पहला जो है आपका आंसर सही है, लेकिन इन तीनों में से आप लोगों को बताना है कि असत्य कौन है। ये तो सत्य हो गया इसलिए ये तो होगा नहीं, इन तीनों में से ही कोई आंसर होगा, तो इसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब ये इमेज देखेंगे तो क्या करते हैं, रेगिस्तानी ओक से क्या किया जाता है, तो वहां के जो निवासी लोग होते हैं वो तने में पतला पाइप डालकर उसमें से पानी निकालते हैं। तो ये दूसरी विशेषता हो गई किसकी, रेगिस्तानी ओक की। लगभग आपको ना हिंट के तौर पे बहुत सारा आंसर मिल चुका है, अब आप इजिली कमेंट बॉक्स में आंसर बता सकते हैं अगर आपने इस लेक्चर को देखा है। अगर लेक्चर नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा।
चलिए, आपका जो अगला क्वेश्चन है फिफ्थ नंबर का, खेजड़ी। तो याद रखिएगा जो खेजड़ी वृक्ष है वो कहाँ पाया जाता है? खेजड़ी वृक्ष आपके राजस्थान में पाया जाने वाला एक वृक्ष है। ये क्या होता है? सूखे एरिया में होता है क्योंकि ये कम पानी में भी जीवित रह सकता है। और इस वृक्ष की खासियत क्या है? इस वृक्ष की खासियत ये है कि ये साल भर हरा भरा रहता है। रेगिस्तान के आपके जो बच्चे हैं वहाँ के राजस्थान के, वो हमेशा इसकी छाया में खेलते रहते हैं। साथ ही इसका तना इतना उपयोगी होता है कि वहाँ के किसान इसके तने को अपने खेतों में लगाते हैं ताकि इसकी उर्वरा शक्ति बनी रहे। तो यही है हमारा खेजड़ी वृक्ष। तो खेजड़ी वृक्ष को राजस्थान का कल्प वृक्ष भी कहा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। और ये सूखे जगहों में पाया जाता है। तो सूखा जगह कहाँ होगा? यहाँ पर पूछा है कि खेजड़ी एक छायादार वृक्ष है जिसकी छाया में बच्चे खेलना पसंद करते हैं, यह किस प्रदेश में पाया जाएगा? तो खेजड़ी वृक्ष अगर सूखे जगह में पाया जा रहा है तो सूखा जगह क्या मैदानी भाग में होगा क्या? नहीं होगा। पर्वती नहीं, अभी इसका लेना देना नहीं है। तो क्या होगा आपका मरुस्थली? जी हाँ साथियों, मरुस्थली जो एरिया होता है वो एक प्रकार का सूखा एरिया होता है और राजस्थान इसमें मुख्य रूप से आता है। तो ये जो वृक्ष होते हैं कहाँ पाए जाते हैं? राजस्थान में पाए जाते हैं। तो आंसर क्या होगा? मरुस्थली। मरुस्थली मतलब आपका क्या है? वही रेगिस्तानी एरिया जहाँ सूखा बहुत अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? निपेंथिस, यहाँ पर निपेंथिस की बात की है। निपेंथिस क्या है? जिसका दूसरा नाम घटपर्णी भी है, जो क्या करता है? कीटों का भक्षण करता है। क्यों कीटों का भक्षण करता है? क्योंकि इसके शरीर में नाइट्रोजन की कमी होती है। तो नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए कीटों का क्या करता है? भक्षण करता है। इसको आपको ध्यान रखना है। आप लोगों ने कई बार पढ़ा होगा कि ये कीटों का भक्षण करने वाला पौधा है, कीटों का भक्षण करने वाला पौधा है, पर किंतु आपको ये पता नहीं होगा कि ये कीटों का भक्षण क्यों करता है। तो ये कीटों का भक्षण इसलिए करता है ताकि ये नाइट्रोजन की पूर्ति कर सके। भारत में पाया जाने वाला पौधा निपेंथिस है, तो क्या ये सही है? जी हाँ साथियों, निपेंथिस जो है आप लोगों ने सुना होगा, मैंने पढ़ाया भी है कि भारत के मेघालय में ये पौधा पाया जाता है, साथ ही इंडोनेशिया में ये पौधा पाया जाता है। तो ये हम देख चुके थे, तो ये कथन सही है। बाकी आप लोगों को बताना है। रेगिस्तानी ओक से स्थानीय लोग पतले पाइप डालकर पानी निकालते हैं, क्या ये सही है? जड़ से भोजन का भंडारण का कार्य होता है, क्या ये सही है? अगर सही है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। आपके सामने विकल्प दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा विकल्प सही है, इसका आंसर आप लोगों को बताना है। ये आप लोगों का एक प्रकार का टेस्ट चल रहा है। यह पौधे का वह भाग है। अब क्या हो रहा है, पौधे के किसी भाग का बात हो रहा है। हमारा कोई प्लांट्स है, ये समझ सकते हैं, उसके किसी भाग का बात हो रहा है। तो जो भूमि के ऊपर रहता है, भूमि के ऊपर आपका क्या क्या रहता है, तो सबसे पहले जड़, जड़ तो भूमि के नीचे नीचे रहता है, ये इसकी प्रमुख विशेषता थी। तो भूमि के ऊपर आपका पत्ती रहेगा, आपका तना रहेगा, फूल रहेगा, फल रहेगा, तो ये चारों में से एक होंगे।
इसका रंग भूरा व हरा होता है। तो आप लोगों ने देखा होगा अक्सर तने का रंग जो होता है वो भूरा और हरा देखने को मिलता है, लेकिन जो जड़ होता है उसका रंग हमेशा आपको भूरा और सफेद देखने को मिलेगा। जड़ का रंग आपको कभी हरा देखने को नहीं मिलेगा। यह अवशोषित जल को पेड़ के अन्य भागों में भी पहुंचाता है। उपरोक्त कथन पौधों के किस भाग में है? मैं आपको हिंट कर देती हूँ, पत्ती नहीं होगा, फूल नहीं होगा, या तो आपका जड़ होगा या तो आपका तना होगा। तो आप लोगों को आंसर खुद बताना है। आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जिन पौधों में मुसला जड़ होती है उनकी पत्तियों में जालिका शिराविन्यास पाया जाता है। क्या ये कथन सही है? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि पत्तियों में मुख्य रूप से दो प्रकार के शिराविन्यास पाए जाते हैं, एक तो समानांतर शिराविन्यास और एक जालीदार शिराविन्यास। तो अगर आप नहीं देखें कक्षा तो देखेंगे तो आप लोगों को क्लियर होगा। जिन पौधों में मुसला जड़ होती है उनकी पत्तियों में समांतर शिराविन्यास पाया जाता है। जिन पौधों में झगड़ा जड़, झगड़ा जड़ का मतलब होता है रेशेदार जड़, रेशेदार को ही हम क्या बोलते हैं, रेशेदार जो जड़ होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, झगड़ा जड़ कहते हैं। तो उनकी पत्तियों में जालिका सिरा विन्यास होता है। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नागफनी, नागफनी को हम क्या कहते हैं, कैक्टस कहते हैं। ये मुख्यतः मरुस्थली जगहों में पाए जाने वाला एक प्रकार का पौधा है। तो नागफनी में प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? पहला पूछा है तने में, दोनों में मतलब पत्तियों में या तने में या कांटों में, ठीक है। ऑप्शन ऊपर नीचे हो गया है तो ध्यान दीजिएगा इसमें। तो किसमें होगा? तो चलिए, नागफनी का जो पौधा होता है ना, वहां की जो पत्तियां होती हैं तो पानी की कमी के कारण क्या होती हैं, वो कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं। तो एक आप लोगों को आंसर मिल गया कि ठीक है, नागफनी का कोई पौधा है, आप देख सकते हैं ऐसे कोई पौधा होता है नागफनी का, जिसमें ये मैं आप लोगों को कलर से बता देती हूँ, ये नागफनी का पौधा है, इसको हम हरा कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये नागफनी का एक पौधा है, इस तरह से इसका हम बॉर्डर बना देते हैं और ये इसमें क्या निकला रहता है, कांटा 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 इस तरह से निकला रहता है, आप देखते होंगे। तो जो पत्तियां होती हैं ना, वही क्या होती हैं, कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं। और जो तना होता है, ये आपको जो हरा हरा दिख रहा है, यही वो तना होता है। और तना हरे रंग का होता है और हमको पता है कि हरा रंग किसके कारण होता है, क्लोरोफिल के कारण होता है। तो जो नागफनी का पौधा है वो एक ऐसा पौधा है जिसमें प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया होती है वो तने के द्वारा होती है। जो तना होता है हरा होता है क्योंकि इसमें क्लोरोफिल उपस्थित होता है। तो ये क्या हो गया आपका निपेन, आपका नागफनी का पौधा हो गया। तो इसमें सवाल पूछा है कि नागफनी में प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है, तो याद रखिएगा कि तने में प्रकाश संश्लेषण होता है किस पौधे में, तो आपके नागफनी पौधे में। चलिए इसका हम एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे क्या है। नागफनी में पत्तियां कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं, ध्यान रखिएगा। यह हरा तना है जो प्रकाश संश्लेषण सहित पत्तियों द्वारा किए जाने वाले सभी कार्य करता है। अब होता क्या है कि जो पत्ती का काम था, पत्ती तो कांटों में परिवर्तित हो गई, अब काम कौन करेगा? तो तना इसका सारा काम करता है। और पत्ती क्या करती है, जो शाकाहारी जो जंतुएं होते हैं जो हमेशा पौधों को खाते हैं उनसे रक्षा करता है, क्योंकि कांटा है, कांटा से हमेशा बचा जाता है, तो जंतु भी कांटों से हमेशा बचते हैं। तो नागफनी के पौधे हरे तने में पर्णहरिम उपस्थित होता है। इस प्रकार नागफनी के पौधों में पत्तियों के बजाय तना प्रकाश संश्लेषण का केंद्र होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। ऐसा कौन सा पौधा है जिसमें प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया तनों के द्वारा संपन्न होती है, तो वो कौन सा पौधा है? तो आपका कैक्टस वो पौधा है। इस पौधे का नाम भी आपको ध्यान रखना है। नागफनी में कांटे पूर्ण रूप से रूपांतरित पत्तियां हैं जो पौधों को शाकाहारी जीवों से बचाती हैं। ये दिन के दौरान तने से ऊष्मा विकिरण करती हैं और ठंडी रातों के दौरान संघनित जलवाष्प एकत्रित करती हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आपको मैच करना है, जो मैच नहीं होगा वही इसका क्या होगा, आंसर होगा। जड़, आपको पता है कि जड़ का क्या काम होता है, तना क्या करता है, वाष्पोत्सर्जन, आपको पता होगा नहीं, जो वाष्पोत्सर्जन है वो पत्ती करता है। फूल का क्या काम होता है, ये पौधे के जो हम प्रमुख भाग देख रहे थे तो उसमें हमने डिटेल से बताया था। तो ये आपका एक टेस्ट है और आप लोगों को इसका आंसर बताना है कि जड़ का क्या काम होता है, तना का क्या काम होता है, फूल का और पत्ती का। इसमें से जो सुमेलित नहीं होंगे वो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आप लोगों को ये भी बताना है कि 25 में आप लोगों का कितना क्वेश्चन सही हुआ है। प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधे प्रजनन करते हैं वो क्या कहलाता है? तो यहाँ ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण। क्या प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहलाएगा? नहीं। क्यों नहीं कहलाएगा? क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं, तो प्रकाश संश्लेषण तो होगा नहीं। संघनन की प्रक्रिया नहीं होगी क्योंकि अभी हमने देखा ही नहीं है। वाष्पीकरण किसके द्वारा होता है? तो पत्तियों के द्वारा होता है। आपको पता है कि जो एक्स्ट्रा जो पानी होता है, वाटर होता है, इसे ये बाहर कर देती है और यही वाष्पीकरण की प्रक्रिया कहलाती है। तो बचा क्या आपका परागण। आपको ध्यान रखना है कि पौधों, पौधे जो प्रजनन करते हैं उस प्रक्रिया को हम परागण कहते हैं। ये क्लियर हुआ? चलिए आंसर भी आप लोगों को मिल गया, एक नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएगा। और इसके पहले भी मैं आपको आंसर बता चुकी हूँ, उसमें भी नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएगा। पर ईमानदारी से आप लोगों को उनका आंसर करना है जिनका आंसर मैं नहीं बता रही हूँ। पौधों में गैसों का आदान प्रदान कैसे होता है, ये आंसर आप खुद देखेंगे। अगर मैं पढ़ूंगी तो फिर मैं इसका आंसर बता डालूंगी। तो आप क्वेश्चन को देख लें और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं।
प्रकाश संश्लेषण क्रिया में पादपों के द्वारा वातावरण से कौन सी गैस अवशोषित की जाती है? ये आप लोगों को बताना है। मैं ऑप्शन दो और ये आपका फोर्थ है उसको काट दे रही हूँ। अब आपको या तो ऑक्सीजन होगा या तो कार्बन डाइऑक्साइड होगा, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट करना है। इसका आंसर आप लोग बताइए। कीट भक्षी पादप किसे जाना जाता है कीट भक्षी पादप के नाम से? तो आप सभी को पता होगा घटपर्णी, जिसका संरचना घड़े के जैसे होता है। इसे हम क्या कहते हैं? निपेंथिस भी कहते हैं, क्योंकि ये क्या करता है? कीटों का भक्षण करता है। तो कीट भक्षी पादप जिस मृदा पर उगते हैं उसमें कौन सा तत्व नहीं होता है? तो अभी मैंने आपको बताया था कि जो घटपर्णी होती है, निपेंथिस होती है, वो क्या करती है? नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए कीटों का भक्षण करती है। तो मिट्टी में क्या उपस्थित नहीं है? तो मिट्टी में आपका नाइट्रोजन उपस्थित नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका नाइट्रोजन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। इसका निर्माण अंडाशय में होता है। ये भी किसी पौधे के एक भाग का बात हो रहा है। इसका निर्माण अंडाशय में होता है, इसके अंदर बीज पाए जाते हैं। ये परागण की क्रिया के परिणाम स्वरूप बनता है। उपरोक्त कथन निम्न में से किससे संबंधित है? क्या ये फल से संबंधित है, क्या बीज से संबंधित है, क्या फूल से, क्या बीजांड में? ये सभी चीजें मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। आप इसे टेस्ट समझकर लगातार इसका आंसर लगाते जाएं। छठ सोलवा क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? आरोही लता, लताओं के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि ये बहुत कमजोर होता है और ये दो प्रकार का होता है, एक तो विसर्पी होता है और एक मैंने आप लोगों को बताया था आरोही लता। तो जो आरोही लता होता है वो क्या करता है, किसी पेड़ के सहारे या किसी दीवार के सहारे आगे बढ़ता है, और जो विसर्पी होता है वो जमीन पर आगे बढ़ता है। लेकिन ये दोनों जो होते हैं बहुत कमजोर होते हैं, इसको मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पर कथन दिया है कि आरोही लता किसी ढांचे के सहारे खड़ी होती हैं, ये वृक्ष के चारों ओर लिपटी होती हैं, अमर बेल, मनी प्लांट, मटर आदि इसके उदाहरण है। क्या लता के बारे में, आरोही लता के बारे में क्या ये सही कथन है, आप लोगों को बताना है। अगर सही कथन है, इनमें से कौन से सही है, इनको आपको टिक करना है और जो गलत होंगे उनको नहीं करना है। क्रोटोन के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? मैंने क्रोटोन के बारे में भी आपको बताया था कि क्रोटोन एक बहुत ही अच्छा प्ला-, प्लांट होता है। ये क्या करता है, ये इन्वायरमेंट में जो भी हानिकारक तत्व होते हैं उसे एब्जॉर्ब करता है और हमारे पर्यावरण को, हमारे इन्वायरमेंट को शुद्ध रखता है। साथ ही ये जमीन की स्थिति को बताता है। अगर वो जमीन सूख जाती है ना तो इसकी पत्ती अभी सूखने लगी, लगती हैं और इसकी जो जड़ें होती हैं वो कम गहरी होती हैं। ये सारी चीजें क्रोटोन पौधों के बारे में हमने देखा था। कथन है ये फसलों के साथ बोया जाता है, इसकी जड़ें अधिक गहरी नहीं होती हैं, ये फसल की सिंचाई की आवश्यकता को बताता है। तो ये आपका सत्रहवां क्वेश्चन है। अठारहवां में बढ़ेंगे।
निम्नलिखित में से किस जानवरों के बीच सहजीवी का संबंध होता है? तो हमने देखा है कि जो सहजीविता है, उस सहजीविता का सबसे बड़ा जो एग्जाम्पल है वो भैंस व किसका होता है? भैंस व बगुले का होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो भैंस होता है वो बगुला भैंस के ऊपर बैठता है और भैंस के ऊपर जो भी कीट होते हैं उसे वो खाता है, तो इससे बगुले का पेट भरता है। साथ ही भैंस के भी, भैंस को भी राहत मिलती है, क्योंकि उनके भी बॉडी में क्या होती है, इचिंग होती है अगर कोई अनावश्यक कीट उनके शरीर पर आता है। तो ये सहजीविता का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है भैंस व बगुला, तो इन्हें भी आपको ध्यान रखना है। पक्षी एक ही समय में दो भिन्न भिन्न वस्तुओं को देख लेता है क्योंकि वे अपनी गर्दन को घुमाते रहते हैं। पक्षियों की क्वालिटीज पूछ रहे हैं, जब हम पक्षियां पढ़ रहे थे तो हमने इस चीज को समझा था। तो वे अपनी गर्दन को घुमाते रहते हैं। हाँ बिल्कुल, पक्षी आप हमेशा देखेंगे लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते रहते हैं, गर्दन घुमाते रहते हैं। दूसरी चीज कि इनके सिर के दोनों ओर आंखें होती हैं, ये भी बिल्कुल सही है। इनकी आंखों की पुतली घूम नहीं सकती है, इसीलिए जैसे हम क्या करते हैं, हम लोग आंख को इजिली पूरा ऑल ओवर घुमा लेते हैं, ठीक है, लेकिन जो आपकी पक्षियां होती हैं वो आंखों की पुतलियों को नहीं घुमा सकती हैं, उनका स्थिर रहता है, इसलिए वो गर्दन को ज्यादा घुमाती है, तो इनकी आंखों की पुतलियां घूम नहीं सकती हैं। तो ये तीनों सही है, इसलिए आंसर क्या होगा, आंसर आपका डी होगा। ट्वेंटी क्वेश्चन देखेंगे, उल्लू और रैगून। तो उल्लू के बारे में हमने पढ़ा था कि ये 360 डिग्री में भी अपना गर्दन घुमा लेती है। ये क्या होती है, रात्रिचर प्राणी होती है और ये रात को जागती है, तो रात्रिचर प्राणी है और इसकी आंखें गोल गोल होती है, ये भी हमने देखा था। तो ये उल्लू की क्वालिटीज हैं। उल्लू क्या होता है, हमेशा रात को जागता रहता है। रैगून भी आपका वही प्राणी है जो रात को जागता रहता है एक प्रकार का। और क्या पूछा है आपसे कि उल्लू और रैगून सिर्फ काला और सफेद रंग ही देख पाते हैं। क्यों देख पाते हैं? क्योंकि ये नभचर होते हैं। नहीं, नभचर नहीं होते हैं, ये रात्रिचर। जी हाँ साथियों, उल्लू और जो आपके रैगून होते हैं वो क्या होते हैं, रात्रिचर पक्षी होते हैं, तो इसका आपको ध्यान रखना है। चलिए ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, बाज और गिद्ध, बाज गिद्ध और चील जैसी पक्षी अपने शिकार को दूर से ही देख लेते हैं। क्यों देख लेते हैं? क्योंकि इनकी जो आंखें होती हैं वो बहुत तेज होती हैं। वैसे ही हमने एक एनिमल बाघ के बारे में देखा था कि जो बाघ होता है वो मनुष्यों से छह गुना अधिक देख लेता है। तो यहाँ पर पूछा है कि क्यों देख लेता है? वे आसमान में ऊपर उड़ते हैं तो बाकी पक्षी भी तो ऊपर उड़ते हैं, वे बहुत तेज उड़ते हैं, बाकी पक्षी भी ऐसे हैं जो बहुत तेज उड़ते हैं। उनकी दृष्टि मनुष्य से चार गुना तेज होती है, ये बिल्कुल सही है। ctet के एग्जाम में हर बार आपको किसी न किसी रूप में देखने को मिलेगा। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाकर देखेंगे तो आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे।
फाख्ता के विषय में कौन सा कथन सही है? फाख्ता एक पक्षी है, उसके बारे में आपको सही कथन बताना है। ये निम्न ऊंचाई वाले वृक्षों पर घोंसला बनाता है, ये कैक्टस के पौधों के कांटे के बीच अपना घोंसला बनाता है। तो इसके बारे में आपको बताना है क्योंकि हम फाख्ता के बारे में पढ़ चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन सी समानता शेर और बाघ में पाई जाती है? तो हम कभी-कभी क्या होते हैं, जब हमें एकदम जानकारी नहीं होता है डिटेल में, तो हम शेर और बाघ में अंतर नहीं कर पाते हैं। एक छोटे बच्चे से आप पूछोगे तो वो सामान्यतः शेर बाघ में अंतर नहीं कर पाएगा। दोनों की दृष्टि मनुष्य से छह गुना ज्यादा होती है। दोनों अंधेरे में अपनी मूछों की सहायता से शिकार कर पाते हैं। दोनों की दहाड़ बहुत दूर तक सुनाई देती है, तो दोनों में ये समानता पाई जाती है। भैंस की पीठ पर प्रायः बगुला इग्रेट पक्षी बैठा दिखाई देता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बगुला भैंस की पीठ पर क्या करता है, परजीवी कीट खाता है। दूसरा है घास पर पाए जाने वाले कीट खाता है। अगर घास में पाए जाने वाले कीट खाता तो वो भैंस के पीठ पर क्यों बैठता, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। भैंस की पीठ पर बैठकर वो गाना गाना पसंद करता है। गाना गाने के लिए उसको कोई जगह नहीं मिल रहा है तो वो भैंस की पीठ पर बैठेगा, तो ये, ये भी गलत है। उड़ने के बाद थोड़ा सा आराम करता है, आराम करने के लिए उसको भैंस का ही पीठ मिला है। तो ये जो कथन है, कभी-कभी हमें ऐसे कथन मिल जाते हैं ना जिसको लगता है कि क्या है, तो मतलब अलग से ही आंसर हमको पता चल जाता है। तो आंसर क्या होगा आपका, भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है, इसीलिए जो आपका बगुला होता है वो भैंस की पीठ पर बैठता है। लास्ट क्वेश्चन है आपका आज का, सांपों के संदर्भ में सही कथन चुने। इसका आंसर तो आप लोग ही देंगे। हमारे देश में केवल चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं। नाग जहरीले सांपों का एक प्रकार है। जहरीले सांप के चार खोखले दांत होते हैं। क्या चार खोखले दांत होते हैं? हमने सांप के बारे में देखा था। जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो जहर इन खोखले दांतों से उसके शरीर पर जाता है। सांप के काटने की दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है। तो लगभग सही, सभी सही है, लेकिन कुछ है जो माइनर मिस्टेक है, उसी माइनर मिस्टेक को आपको पकड़ना है और आंसर बताना है। कल हम मिलेंगे अगली कक्षा में। पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। आज के लिए इतना ही। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम coco.